आप लोग आज से नियम बनाओ कि आप कम से कम 20 मिनट अपने घर में पतनी पती बेटी बेटा सब लोग 10 मिनट के लिए दरवाजे बंद कर लो और बाहर परची लिखकर चिपका दो अभी कीरतन हो रहा है आप भी बाहर से कीरतन करें अभी प्रवेश नहीं अभी यादा मस्त आख बंद करके भगवान में इतने डूब जाओ उस प्रैम में के आखों में अस्रू की धार गिरने लग जाए फिर देखो जीवन का अनद तो आप आदा घंटा कीरतन करो जोर-जोर से कागा करके कितने लोग करेंगे हैं से आप कीरतन करना मेरी मा बहुत सारे उपाय करने की जरूरत नहीं है भगवान के नाम में इतना पावर है कि वो हर समस्या का समधान भगवान का नाम है हर दुखों से बचाने वाले भगवान है और कोई उपाय की जरूरत नहीं जो भगवान के नाम पर विश्वास करता है फिर उसे कहीं दरदर की ठोकर खाने की जरूरत तो रोज कीर्टन करो अपने घर में रोज कीर्टन करो पहला तो कीर्टन करना सीखिए दूसरा नियम बनाईए कि आदा घंटा सुवह या दुपहर जब समय निकालो आप पूरा परिवार बच्चा बच्ची के साथ दादा दादी के साथ पती बतनी के साथ कीर्टन करो नियम तो विश्वास दिलाव हमें क्या आप लोग करेंगे और यदि आपने ये किया तो आप स्टाम पर लिखवा के लाना मैं साइन करूँगा जो आप चाहते हैं संसार का सुख चाहते हैं तो सुख मिलेगा धन चाहते हैं धन मिलेगा यदि आप पद प्रतिष्ठा चाहते हैं पद प्रतिष्ठा मिलेगी और मोग्छ चाहते हैं तो भगवान नाम से मोग्छ जो चाहिए जो कामना है आप लिख के रख दो भगवान के चरणों में, कागज पर, पर नियम बनाना है, हमेशा जब तक प्राण रहींगे, आपको कीर्तन करना हूँ, आप एक्षा लिखकर के भगवान के चरणों में रख दो, कीर्तन करते रहो, भगवान से अथाह प्रेम रखो बस, जो एक्षा है लिखके रगदो भगवान गोपाल जी के चरणों में बस जो एक्षा है वो पूरी न हो जाए तो कहना और आप कीरतन निरंतर बनाई रखो आपके घर का कलेस कष्ट ना समापत हो जाए एक बार मेरे कहने से नाम पर विश्वास करके देखे खूब कीरतन कीजिए नियम बनाई कीरतन चेतन्य महाप्रभू क्या करते छे कीरतन नाम जब खूब नाप तुलसीदाजी ने क्या किया खूब नाम जब किया, मीरा भाई क्या करती है नाम जब, मेरे तो गिर्धर गोपाल केवल नाम जब गिर्धर गोपाल गिर्धर गोपाल, गिर्धर गोपाल नाम जब तुलसी दाजी ने, सीता राम सीता राम, सीता राम, सीता नाम जब कवीरदास जी नाम जब कवीरा सब जग निरधना धन वंता नहीं कोई धन वंता सोई जानी है जेखे राम नाम धन होई राम राम सिता राम केवल नाम जब स्री रामानुजाचार स्वामी जी ने केवल नाम जब कराया नाम जब खूब नाम जब करो किर्तन करो बस और तीन नियम का पालन करो नियम जरूरी है नियम क्या क्या होना चीए पहला नियम माचे पर तिलक लगाने का माचे पर क्या लगाएंगे मेरी माँ तिलक इस्त्रियां भी तिलक लगाएंगी और पुरुस भी तिलक लगाएंगे माचे पर तिलक लगाईए बच्चों की चोटी रखिए तिलक बोलो तिलक आप लोग तिलक क्यों नहीं लगाते आज लगाए हो कर लगाए जे घर पर लगाते हो तिलक सब लोग लगाओ इस्त्रियां माचे पर वाइट कलर से वी बनाए ये भगवान के चरण मान करके हम भगवान के चरण इस भाव से तिलग लगाया जाता है कि ये भगवान हमारे माचे पर तिलग है न ये दो उपर की तरफ जो ये भगवान के चरण है नीचे ये चरणों को रखने की आसन है बीच में लाल वो माता लक्षमी है तो तिलक इस भाव से के भगवान श्रीमन नारण के चरण हमारे माथे पर हैं इस भाव से तिलक लगाओ और पहला तिलक दूसरा चोटी बच्चों को चोटी रखो हिंदू चोटी नहीं रखेगा तो कौन रखेगा तिलक चोटी और तीसरा नियम रखो घर की रोटी घर की रोटी का मतलब है घर की ही रोटी खाओ बाजार की होटलों की रोटियां ना खाओ वरना तुमारी बुद्धी भरष्ट ना हो जाए तो कह देना किसी को अपनी बुद्धी भरष्ट करानी है तो बाजार का खाना शुरू कर दो खाना बाजार के खाने अच्छा ये बताओ जैसा हो ए अन्न फिर अन्न से मन्न का संबंध है समझो अरे मन अच्छा तो सब अच्छा मन चंगा तो कठोती में गंगा मन अच्छा नहीं तो अन्न गलत होगा आप एक काम करना, मैं अन्य का प्रमाण आपको दे रहा हूँ गीता में लिखा अन्नम ब्रम्ह, अन्य इश्वर का स्वरूप है आप एक काम करना, किसी चोर के घर जाकर रोटी खाना तो जब तक उसकी रोटी आपके पेट में है, तब तक आपके मन में भी चोरी करने के विचार आएंगे क्योंकि विचारों का जनम ही अन्न से होता है वही थौट कहां से प्रगट होते हैं, हमारे अंदर अच्छे, आप चार दिन कुछ मत खाओ आप विचार शोन्य हो जाएंगे भाई, चार दिन से कोई भूखा हो, तो कोई विचार ही नहीं आएगा आएगा, आएगा यदि आपके अंदर अच्छे या बुरे विचार आ रहे हैं, तो पेट भरा होगा, तो विचार आएंगे पेट खाली होगा, आपके अंदर कोई विचार नहीं होगा बोलो हाँ, इसलिए जितना अच्छा खाओगे उतने अच्छे विचारों का जनम होगा इसलिए भोग लगा कर ही खाएंगे कैसे खाएंगे? भगवान जी को तुलसी पत्ता डाल कर ठाकुर जी को भोग लगाओ, फिर खाओ बाजार की चीजें, बाजार में बिना नहाई लोग बना रहे हैं कौन बना रहा है? जूता पहने कर, चपल पहने कर, कैसे? जुद्धि अशुद्धि खाओगे तो बुद्धी का क्या होगा? इसलिए जैसा अन, यदि मन को सवारना हैं, तो फिर अन को सुधारना पड़ेगा, यदि मन को नहीं सवारना, तो जो आप खाते हैं, खाओ तो तीन नियम तो रखो जीवन में नियम होना जरूरी है जिसके जीवन में नियम नहीं है वो जानवर है जिसके जीवन में नियम है वो इंसान है वो समझदार है इसलिए नियम का होना जरूरी है तो कितने नियम हो गए आपके लिए जोर से चार पहला नियम कीर्तन रोज फिर दूसरा तिलक चोटी बच्चों की बेटा की और घर की घर की घर की घर की रोटी सब जगे ना खाया करो भक्षा भक्ष खाने पीने पर कंट्रोल मेरी माँ जो कहीं भी तुम खाने लग जाती हो मेरी माँ कोई कंट्रोल नहीं है